हे गाइस कैसे हो आप सब? तो आज की स्टोरी है एक लड़की की जो कि lesbian है और ये ज़्यादा किसी से बात नहीं करती, बट इसकी लाइफ में एक लड़की आती है और इसकी ज़िंदगी पूरी बदल जाती है। और जब आप इस स्टोरी को पूरा सुनोगे, पूरा देखोगे तो आप ये सीख जाओगे कि हम जिससे प्यार करते हैं उससे कभी गिव अप नहीं करना चाहिए, मतलब कि उसको पाने के लिए हर एक मुश्किल कोशिश करनी चाहिए। तो या गाइस, जब आप ये स्टोरी देखोगे तो आप थोड़ा सा इमोशनल ज़रूर हो जाओगे। स्टोरी आगे बढ़ाने से पहले चैनल पर नए आए हो तो प्लीज़ यार चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो कहानी शुरू करते हैं मेघना से। मेघना एक lesbian है और वो हमें एक स्टोरी बता रही थी। वो कह रही थी कि मैं एक लड़की से अभी भी प्यार करती हूँ, लेकिन उस लड़की का भाई एक महीने पहले ही गुजर गया, जिस वजह से वो ज़्यादा किसी से बात नहीं करती और हमेशा चुप ही रहती है। वो कहती है कि मुझे बहुत साल हो गए पसंद करते हुए उसे, लेकिन अभी तक मैंने उसे प्रपोज नहीं किया। दूसरी तरफ हम देखते हैं रिया को। रिया को उसकी बहन समझा रही थी कि देखो तुम अब कॉलेज में आ चुकी हो तो प्लीज़ ऐसी गुमसुम मत रहना, दोस्त बनाना, लोगों से बातें करना। फिर एक बार रिया की बहन उसे एक रेस्टोरेंट में ले जाती है और मैं आपको बता दूं कि वो रेस्टोरेंट मेघना का था और मेघना भी वहीं पे थी। तो रिया जब रेस्टोरेंट में जा रही होती है तो वो मेघना से टकरा जाती है और रिया के कुछ बुक्स नीचे गिर जाते हैं। तो मेघना उसका बुक्स उठाती है और उसे कहती है कि आ, क्या क्या तुम मुझे जानती हो, हम दोनों एक ही स्कूल में पढ़ा करते थे। तो रिया उसे पहचान जाती है। वो कहती है कि हाँ मुझे तुम्हारा नाम भी पता है। मेघना को ये सुन के बहुत खुशी होती है। फिर रिया रेस्टोरेंट के अंदर जाती है, खाना खाती है। फिर अभी रिया का बर्थडे आने वाला था तो उसकी बहन रिया से कहती है कि बताओ तुम्हें क्या चाहिए। तो रिया अपनी बहन से कहती है कि मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, मुझे बस अपने बर्थडे पे एक हाउस पार्टी रखनी है और उसमें मुझे मेरे कुछ क्लोज फ्रेंड्स को बुलाना है। फिर रिया की बहन उसकी बात सुन के कहती है तुम्हारा तो कोई फ्रेंड है ही नहीं, क्योंकि तुम तो ज़्यादा किसी से बात ही नहीं करती। तो फिर रिया मुस्कुराते हुए कहती है कि एक है मेरी दोस्त, और वो यहाँ पे मेघना की बात कर रही थी क्योंकि मेघना अब उसे पसंद आने लगी थी। फिर रिया तुरंत रेस्टोरेंट से बाहर जाती है, वो मेघना को ढूंढती है और मेघना उसे मिल जाती है। फिर वो मेघना के पास जाके उसे कहती है कि आ, मेरा बर्थडे है और तुम प्लीज आना। ये सुन के मेघना बहुत खुश होती है। वो कहती है कि वाह तुम्हारा बर्थडे और मैं ना हूँ, ऐसा हो सकता है क्या? और ये सुन के वो दोनों वहाँ पे हंसने लगते हैं। फिर तभी वहाँ पे एक अमीर लड़की आती है और वो अपनी कार की चाबी मेघना के एक दोस्त और वो लड़का था उसको दे देती है। वो कहती है कि ये मेरी जो कार है इसको पार्क कर देना, और वो जो कार की चाबी होती है वो उसके हाथ में नहीं देती, वो नीचे फेंक देती है। और इस बात पे उसको बहुत गुस्सा आता है तो वो कार की चाबी उठाता है और कार पे गियर लगाता है और वो कार को पार्क नहीं करता। वो मेघना से कहता है कि क्यों ना इस कार पे लॉन्ग ड्राइव ली जाए। तो फिर मेघना कहती है हाँ चलो, वो सीट पे बैठ जाती है। फिर वो रिया को भी कहती है कि चलो तुम भी लॉन्ग ड्राइव पे चलते हैं। वो तो पहले नहीं मानती लेकिन बाद में वो हाँ बोल देती है और उन लोगों के साथ वो एक लॉन्ग ड्राइव पे जाती है। इस ट्रिप को रिया बहुत इंजॉय करती है और वो पहली बार हंस के किसी से बातें कर रही थी, मतलब कि वो आज बहुत ही खुश थी और इसका रीज़न कोई और नहीं मेघना थी। फिर देखते ही देखते रिया का बर्थडे भी आ जाता है। फिर मेघना तैयार होती है और वो तैयार होके जाती है उसके बर्थडे में। जब वो बर्थडे में पहुंचती है तो वो देखती है कि बर्थडे तो बहुत ही फीका फीका है, मतलब कि बर्थडे में बस वो है आई I mean mean, रिया है और उसकी बस बहन है और कोई नहीं। इस बात से रिया खुद दुखी थी। फिर मेघना रिया के पास आती है, उसे बर्थडे विश करती है। फिर वो अपने दोस्तों को कॉल लगाती है और देखते ही देखते वो घर पूरा भर जाता है। मतलब कि अब इस घर में पैर रखने की भी जगह नहीं थी, इस घर में इतने लोग आ चुके थे। और उस पार्टी में मेघना की एक्स गर्लफ्रेंड भी आ चुकी थी और ये जब मेघना उसको देखती है तो वो उसे इग्नोर करती है। मेघना की फ्रेंड सबसे कहती है कि क्यों ना हम कपल डांस करें, तो सभी अपने अपने पेयर्स चुन लेते हैं और लास्ट में बचते हैं रिया और मेघना। फिर इनके साथ कोई डांस करने वाला नहीं था तो ये दोनों एक दूसरे के साथ ही डांस करते हैं और वो वो दोनों घर से बाहर चले जाते हैं और बाहर जाके वो अकेले में एक दूसरे के साथ डांस कर रहे होते हैं, पता नहीं क्यों। फिर ऐसे ही डांस करते करते वो दोनों क्लोज आ जाते हैं। जब वो क्लोज आते हैं तो वो दोनों एक दूसरे को कंट्रोल कर लेते हैं, यानी कि वो दोनों एक दूसरे को किस नहीं करते। फिर तभी वो दोनों घर के अंदर आ जाते हैं। जब वो दोनों घर के अंदर आते हैं तो लाइट चली जाती है, सब लोग बाहर चले जाते हैं, लेकिन वो दोनों कमरे में जाते हैं और कमरे में जाके कैंडल जलाते हैं। फिर उन दोनों से कंट्रोल नहीं होता और वो दोनों एक दूसरे में खो जाते हैं और एक दूसरे को किस करने लगते हैं। फिर तभी रिया की बहन रिया को ढूँढने लगती है, लेकिन उसे वो कहीं नहीं मिलती। फिर रिया अपनी आई मीन उसकी बहन रिया को कॉल करती है और उससे कहती है कि तुम कहाँ हो। फिर वो बाहर आती है, वो देखती है कि उसके साथ मेघना भी और उसने उसका हाथ पकड़ा है। ये बात रिया की बहन को बहुत अजीब लगता है, लेकिन वो इस बात को इग्नोर करती है। फिर पार्टी खत्म हो जाती है। फिर मेघना जब घर जाने लगती है तभी उसको रिया की बहन रोकती है और वो कहती है कि तुम मेरी बहन के साथ कमरे में क्या कर रही थी। तो फिर मेघना भी निडर होकर उससे कहती है मैं तो बस तुम्हारी बहन को खुश करना चाहती थी, वो हमेशा डिप्रेशन और स्ट्रेस में रहती है, मैं उसे बाहर लाना चाहती हूँ। ये बात रिया भी सुन रही थी और उसे ये बात बहुत अच्छी लगती है। फिर अगले दिन मेघना फिर से रिया के घर आती है और वो उसके लिए एक बहुत ही अच्छा सा गिफ्ट लेके आती है। वो कहती है कि एक्चुअली ये गिफ्ट मैं कल देने वाली थी, लेकिन रात को मैं इतनी एक्साइटेड थी कि तुम्हारे लिए गिफ्ट लाना ही भूल गई। और ये बात वो बहुत ही फनी वे में कहती है। और उसकी बात रिया की मम्मी भी सुन रही थी और रिया की मम्मी मेघना से बहुत इम्प्रेस होती है, लेकिन उसकी बहन को कहीं ना कहीं मेघना अच्छी नहीं लगती। फिर रिया की मम्मी मेघना को कहती है कि बेटा अब तुम आई गई हो तो लंच करके जाना। तो मेघना मना नहीं करती, वो खुशी खुशी घर के अंदर जाती है और लंच करने लगती है। फिर वो जब लंच कर रही होती है तभी रिया की बहन उसके पास आती है और वो रिया का फ्यूचर बताती है। वो कहती है कि अब रिया कॉलेज में जा रही है, उसके बाद वो ये करेगी वो करेगी और लाइफ में बहुत ही तरक्की करेगी। फिर वो मेघना से पूछती है कि तुम क्या करोगी अपनी लाइफ में आगे। तो फिर मेघना उससे कहती है कि अब मुझे कुछ नहीं करना, अब जो मेरे पापा का बिजनेस है मुझे वो संभालना है। फिर मेघना ये भी कहती है कि मुझे एक सिंपल लाइफ गुजारनी है, अब मुझे बस एक चाहिए जो मुझसे बहुत प्यार करे और मुझे कुछ भी नहीं चाहिए, क्योंकि सब कुछ तो टेम्परेरी है, सब यहीं पे रह जाएगा। और जिससे मैं प्यार करूंगी, जो मेरे से प्यार करेगा, मैं उसके साथ मेमोरीज कलेक्ट करूंगी और उसे हमेशा याद रखूंगी। रिया की मम्मी को मेघना की बातें बहुत अच्छी लगती है। फिर मेघना लंच कर लेती है और वो चली जाती है। फिर उसे रिया कॉल करती है। वो कहती है कि सुनो, रात को जब सब सो जाए ना तो तुम मेरे घर ज़रूर आना। उसकी बात सुन के मेघना बहुत एक्साइटेड हो जाती है। वो बस इंतज़ार करती है कि कब रात आए और देखते देखते रात भी आ जाती है। फिर मेघना वो खिड़की से जाती है रिया के घर पे। ये देखने में बहुत फनी होता है और उसको देख के रिया बहुत हंसती है। वो कहती है, तुम भी ना कहीं भी कूद जाती हो। फिर मेघना कहती है कि अच्छा अब तुमने मुझे बुलाया क्यों था? फिर रिया उससे का हाथ पकड़ती है और उससे कहती है कि तुम्हें नहीं पता मैंने क्यों बुलाया तुम्हें। फिर मेघना थोड़ा सा शर्माती है, लेकिन वो फिर रिया का कमर पकड़ती है और अपने पास खींचती है और उसे किस कर लेती है। फिर वो दोनों इंटीमेट होते हैं और उन दोनों को इंटीमेट होता देख उसकी बहन देख लेती है और ये बात उसे बिल्कुल भी अच्छी नहीं लगती, लेकिन वो उस समय कुछ भी नहीं कहती है। वो ये देख के वहाँ से चली जाती है। फिर अगले दिन रिया के पास उसकी बहन आती है। वो कहती है कि रात को जो तुम दोनों के बीच में हो रहा था मैंने सब देखा। ये बात सुन के रिया बहुत डर जाती है और उसे शर्म आने लगती है। फिर वो कहती है कि जो तुम दोनों के बीच में चल रहा है ना वो अब ज़्यादा दिन तक नहीं चलेगा। फिर रिया बाहर जाती है और ये बात जाके वो मेघना को बताती है। मेघना कहती है कोई बात नहीं, हमारे पास जितने दिन है ना उतने दिन ही तुम्हारे साथ खुश रहना है मुझे। ये बात सुन के रिया को भी बहुत अच्छा लगता है। फिर ये दोनों बाहर जाके बहुत अच्छे से एक दूसरे के साथ टाइम स्पेंड करते हैं, एक दूसरे के साथ लाइव कॉन्सर्ट में जाते हैं, क्लब जाते हैं, म्यूज़िक कॉन्सर्ट में जाते हैं और एक दूसरे को किस भी करते हैं। ये जो पल था ये इन दोनों की ज़िंदगी का सबसे खूबसूरत पल था। फिर वो दिन भी आ जाता है जब रिया को कॉलेज के लिए दूसरे शहर जाना था और वो दूसरे शहर नहीं जाना चाहती थी। फिर वो अपनी बहन के पास जाती है और वो उससे कहती है कि मुझे कॉलेज नहीं जाना। उसकी बहन समझ जाती है कि वो क्यों नहीं जाना चाहती। वो समझ जाती है कि ये मेघना को छोड़ के नहीं जाना चाहती और ये बात से उसे बहुत गुस्सा आता है, लेकिन वो अपना गुस्सा पी जाती है और वो रिया का हाथ पकड़ती है, उसे प्यार से कहती है कि ठीक है बहन, तू नहीं जाना चाहती कॉलेज, कोई बात नहीं, लेकिन तू मेरे साथ वेकेशन पे तो चल सकती है। और रिया को ये वेकेशन कुछ अच्छा नहीं लग रहा था, लेकिन वो फिर भी अपनी बहन को खुश करने के लिए कह देती है कि ठीक है हम वेकेशन पे चलेंगे। फिर रिया मेघना को कॉल करती है और उसे भी वेकेशन के लिए बुला लेती है। फिर जब मेघना आती है तो उसकी बहन बहुत गुस्सा होती है। वो कहती है कि ये फैमिली वेकेशन था, तुमने किसी और को क्यों बुलाया। फिर तभी पीछे से रिया की मम्मी आ जाती है। वो कहती है अरे ये हमारी गेस्ट है और तुम गेस्ट से ऐसे बात नहीं कर सकती है, वो आ गई है तो वो भी जाएगी। फिर रिया की मम्मी रिया की बहन को अकेले में लेके जाती है। वो उसे समझाती है कि इतनी मुश्किल से तो रिया का कोई दोस्त बना है और तुम हो कि उसकी खुशियों में आग लगाने पे तुली हो, अगर वो अपने दोस्त के साथ खुश है तो उसे खुश रहने दो। फिर वो लोग वेकेशन के लोकेशन पे पहुंच जाते हैं। वहां जाके वो लोग एक होटल बुक करते हैं और रिया और मेघना अलग सा कमरा लेते हैं। ये बात रिया की मम्मी को भी अच्छा नहीं लगता। वो वो सोचने लगती है कि रिया ने अलग से क्यों कमरा लिया, वो हमारे साथ भी तो रह सकती है। रिया कमरे में जाती है, उसके पीछे मेघना भी आ जाती है और वो दोनों बिना गेट बंद किए एक दूसरे को किस करने लगते हैं। फिर रिया कहती है अरे थोड़ा तो कंट्रोल करो, मैं गेट बंद करके आती हूँ। तो मेघना उसे कहती है कम ऑन यार, ये ना होटल है और यहाँ कोई नहीं आता बिना इजाज़त के, ये तुम्हारे घर नहीं है जो कोई भी घुस जाएगा तुरंत कमरे में, तुम रिलैक्स हो जाओ और मुझे किस करने दो प्लीज। फिर वो रिया को लगातार किस करने लगती है। फिर तभी उसके कमरे में रिया की मम्मी आ जाती है और उन दोनों को किस करता है वो देख उसकी मम्मी देख लेती है।
इस बात से उसकी मम्मी को बहुत गुस्सा आता है। फिर वो रिया का हाथ पकड़ती है और उसे मेघना से दूर करती है और वो उसे मेघना को वो थप्पड़ मार देती है। फिर वो रिया से कहती है कि ये सब क्या बचपना लगा रखा है तुम दोनों ने, क्या इसके लिए हम तुम दोनों को यहाँ पे लेके आए, क्या इसके लिए तुम दोनों ने अलग कमरा बुक किया था? फिर यहाँ पे रिया को भी गुस्सा आ जाता है। वो कहता है कि माँ मैं उससे प्यार करती हूँ और एक वही है जिसने मुझे डिप्रेशन और स्ट्रेस से बाहर निकाला, अगर वो नहीं आती ना मेरी लाइफ में तो मैं एक कोने में पड़ी रहती और हमेशा रोते रहती। फिर तभी वहाँ पे रिया की बहन आ जाती है। वो कहती है कि चलो अच्छा ही हुआ तुम दोनों रंगे हाथ पकड़े गए। फिर रिया कहती है कि प्लीज दीदी आप चुप रहो। फिर रिया अपनी माँ को बहुत मनाती है। वो कहती है कि माँ मैं मेघना से बहुत प्यार करती हूँ, मैं नहीं रह सकती इसके बिना। लेकिन उसकी माँ रिया की एक भी नहीं सुनती और वो कहती है कि हम अभी ही घर जा रहे हैं और घर जाके मैं तुम्हें कॉलेज भेज दूंगी। ये बात सुन के दोनों बहुत डर जाते हैं। फिर मेघना रिया के मम्मी के पैरों में गिर जाती है। वो कहती है कि आंटी जी प्लीज़ मुझे इससे दूर मत करो, मैं इससे बहुत प्यार करती हूँ और I promise मैं इसको बहुत खुश रखूंगी। ये बात वो उसे रोते हुए कह रही थी और उसका आंसू देख के रिया भी रोने लगती है और फिर रिया के आंसू देख के रिया की मम्मी पिघल जाती है। फिर वो कहती है कि ठीक है, अब तुम दोनों ने ये कदम उठा ही लिया है तो मेरे सौ बार मना करने से भी तुम दोनों नहीं मानोगे। फिर वो मेघना का हाथ पकड़ती है और वो रिया के हाथ में दे देती है। वो कहती है कि अब ये तुम्हारी जिम्मेदारी है, इसका अच्छे से ख्याल रखना। फिर रिया की बहन उससे कहती है कि माँ आप ये कैसे कर सकते हो, ये प्यार है, ये तो मुझे मजाक लग रहा है। फिर रिया को बहुत गुस्सा आ जाता है और वो अपनी बहन को एक थप्पड़ मार देती है। वो कहती है कि बस दीदी मैंने आपकी बहुत सुनी बहुत मानी, लेकिन अब एक और शब्द नहीं। अपनी छोटी बहन से थप्पड़ खाने के बाद उसे भी बहुत शर्म आती है और गुस्सा भी आता है, लेकिन वो अपने गुस्से को पी जाती है और वो कमरे से बाहर निकल जाती है। फिर इधर मेघना और रिया एक दूसरे का हाथ पकड़ते हैं और एक दूसरे को प्रॉमिस करते हैं कि वो एक दूसरे को कभी नहीं छोड़ेंगे और ये कह के वो दोनों एक दूसरे को किस करते हैं। और ये स्टोरी यहीं पे दी एंड करते हैं। Thanks for watching guys, मैं मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।